Hello friends, myself Dr N K Bavaliya, Principal at Government Science College Sikar. जैसा कि आपने बहुत सारे मेरे वीडियो देखे हैं और उनको लाइक किया है, सब्सक्राइब किया है और कमेंट किया है, और कई विद्यार्थियों के और कई प्रोफेसर्स के कमेंट्स भी आते रहते हैं और कई प्रकार की इच्छाएं भी जाहिर की जाती हैं। और हमने जो पूर्व वीडियो जारी किए हैं प्लांट टैक्सोनॉमी के, विशेष रूप से वर्गीकरण पद्धतियों से संबंधित ही जारी किए हैं, और उसी कड़ी में आज मैं आपके सामने दूसरा वीडियो रखने जा रहा हूं। और इस वीडियो के नाम में कहीं भी ऐसा दिखाई नहीं देता है या लगता नहीं है कि ये किसी वर्गीकरण पद्धति से संबंधित वीडियो है। ये वीडियो विशेष रूप से Angiosperm Phylogeny Group के नाम से जाना जाएगा और इस वीडियो को मैं तीन भागों में डिवाइड करने जा रहा हूँ। पहला जो इसका वीडियो है उसके अंदर हम बात करेंगे apg या Angiosperm Phylogeny Group क्या है, इसका शाब्दिक अर्थ क्या है, इसका नाम apg क्यों पड़ा है, इसका उद्देश्य क्या है, इस वर्गीकरण पद्धति को बनाने में कितने वैज्ञानिक भाग ले रहे हैं, इस वर्गीकरण पद्धति का नाम पूर्ववत वर्गीकरण पद्धतियों के नाम की जैसे जैसे वैज्ञानिक के नाम पर ही क्यों नहीं है, इस वर्गीकरण पद्धति के क्या सिद्धांत हैं, इन सभी बिंदुओं को आज हम इस वर्गीकरण पद्धति के अंदर चर्चा करेंगे। तो आइए इस वीडियो के बारे में आप जानिए और इस वर्गीकरण पद्धति जो अपने आप में महती वर्गीकरण पद्धति बनती जा रही है इसको विस्तार से समझिए। जैसा कि मैंने बात की APG, A for angiosperm, P for phylogeny, G for group, इसे Angiosperm Phylogeny Group के नाम से जाना गया है और शॉर्ट में इसे apg के नाम से भी जानते हैं या Angiosperm Phylogeny Group वर्गीकरण पद्धति के नाम से भी जानते, जानते हैं। लेकिन इस पद्धति के नाम के साथ में कहीं भी क्लासिफिकेशन सिस्टम एसेट्रा यूज नहीं किया जाता है, सिर्फ apg शब्द या Angiosperm Phylogeny Group शब्द ही यूज किया जाता है। ये एंजियोस्पर्म फाइलोजेनी जो ग्रुप है, ये ग्रुप सिस्टमेटिक बॉटनिस्ट का एक इनफॉर्मल इंटरनेशनल ग्रुप है और इस सिस्टमेटिक बॉटनिस्ट के इंटरनेशनल इनफॉर्मल ग्रुप के द्वारा ये क्लासिफिकेशन सिस्टम से बनाया जा रहा है और ये क्लासिफिकेशन सिस्टम अनवरत जारी है। और इस क्लासिफिकेशन सिस्टम के अंदर विशेष रूप से फ्लावरिंग प्लांट्स या हम कह सकते हैं एंजियोस्पर्म प्लांट्स का क्लासिफिकेशन प्रतिपादित किया जा रहा है। और ये वर्गीकरण पद्धति ठीक उस प्रकार से काम करती है जिस प्रकार से एक आम सहमति स्थापित करने के अंदर सहयोग करती हो, उस रूप में ये वर्गीकरण पद्धति काम करती है। ये वर्गीकरण पद्धति जैसे तीन प्रकार की वर्गीकरण पद्धतियों में जो फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन सिस्टम है उसी के अंतर्गत ये वर्गीकरण पद्धति आती है। और इस फाइलोजेनेटिक स्टडी के अंदर जो ये वर्गीकरण पद्धति आ रही है या जारी है, ये नई नई ज्ञान को प्रदर्शित कर रही है या नए नए अध्ययनों को प्रदर्शित कर रही है। अब तक यदि हम बात करें इस वर्गीकरण पद्धति की या एंजियोस्पर्म फाइलोजेनी की, 2016 तक चार संस्करण पब्लिश हो चुके हैं या हम कह सकते हैं चार वर्जन पब्लिश हो चुके हैं, जिनमें से पहला वर्जन 1998 में आया था, दूसरा वर्जन 2003 में आया था, तीसरा वर्जन 2009 में आया था और चौथा वर्जन इसका 2016 के अंदर आया है। ये चारों वर्जन पब्लिश हो चुके हैं। इन चारों वर्जन के पीछे की जो मूल भावना है, ये मूल भावना यही थी कि पहले वाली जो एंजियोस्पर्म के क्लासिफिकेशन सिस्टम थे, उन क्लासिफिकेशन सिस्टम में ये ग्रुप किसी न किसी प्रकार की कमी मानता था और वह बेसिक कमी थी उन ग्रुप के अंदर कि ये क्लासिफिकेशन सिस्टम मोनोफाइलेटिक समूह पर आधारित नहीं थी। मीन्स इसमें ऐसा कोई समूह है जिसके अंदर एक सामान्य पूर्वज के सभी वंश शामिल हों, उस अनुकरण के ऊपर ये वर्गीकरण पद्धतियां आधारित नहीं थे। उन पूर्व वर्गीकरण पद्धतियों के अंदर ये कमी रही है और इस कारण से ये नई पद्धति सामने आई है। अब हम बात करने जा रहे हैं कि एंजियोस्पर्म वर्गीकरण पद्धतियां, पहले वाली वर्गीकरण पद्धतियां और एट प्रेजेंट जो apg या Angiosperm Phylogeny Group है, इनके अंदर क्या विशेषता है। यदि हम पूर्व में या अतीत में बात करें तो जो पहले वाली वर्गीकरण प्रणालियां थी वे आमतौर पर एकल व्यक्ति वनस्पति शास्त्री या हम दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं इंडिविजुअल बॉटनिस्ट या एक छोटे से एक बॉटनिस्ट के ग्रुप द्वारा तैयार की गई पद्धतियां थी, यानी कि उसके अंदर ज़्यादा व्यक्तियों का योगदान नहीं था, या तो एक व्यक्ति का योगदान था या कुछ व्यक्तियों के योगदान से ऐसी वर्गीकरण पद्धतियां पूर्व के अंदर आई हैं। और इस के कारण से हमने देखा है Angiosperm Phylogeny Group की हिस्ट्री के अंदर देखा है, इसके कारण से बहुत बड़ी संख्या के अंदर ऐसी वर्गीकरण पद्धतियां विकसित हो गई हैं और उन वर्गीकरण पद्धतियों को हर व्यक्ति, हर देश या हर संस्था अपने अपने हिसाब से यूज कर रही है। किसी को कोई सी पद्धति अच्छी लगती है, किसी को कोई सी पद्धति अच्छी लगती है। कई अलग-अलग देश के अंदर अलग-अलग व्यक्तियों द्वारा अलग-अलग पद्धति को अपनाया जा रहा है। फॉर एग्जाम्पल हम बात करें जैसे महाद्वीपीय यूरोप के अंदर एंगलर सिस्टम को अपनाया जाता है, ब्रिटेन के अंदर बेंथम एंड हुकर सिस्टम को अपनाया जाता है, पूर्व सोवियत संघ के अंदर तख्ताजन सिस्टम को अपनाया जाता है, संयुक्त राज्य अमेरिका के अंदर क्रॉनक्विस्ट सिस्टम को अपनाया जाता है। यानी कि अलग-अलग कंट्री के अंदर या अलग-अलग कॉन्टिनेंट के अंदर अलग-अलग प्रकार की वर्गीकरण पद्धतियों को अपनाया जाता है। उनको अपनी सुविधा दिखाई देती होगी या उन व्यक्तियों से विशेष लगाव दिखाई देता होगा या वो एक पद्धति को जो अपना चुके उसके अंदर किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं करना चाहते होंगे, इस कारण से वो उस पद्धति को अपनाते जा रहे हैं। इस वर्गीकरण पद्धति के अंदर विशेष रूप से जो एंजियोस्पर्म प्लांट्स हैं, उन एंजियोस्पर्म प्लांट्स में इन वर्गीकरण पद्धतियों, पूर्व वर्गीकरण पद्धतियों के द्वारा किसी प्रकार के आनुवंशिक प्रमाण की उपलब्धता उनको नहीं दिखाई दे रही थी, जो इस वर्गीकरण पद्धति के अंदर ये आनुवंशिक प्रमाण की उपलब्धता दिखाई दे रही है। एंजियोस्पर्म को एंथोफाइटा या मैग्नोलियोफाइटा के नाम से जाना गया है और ये पूर्व की जो वर्गीकरण पद्धतियां हैं प्लांट्स की आकारिकी या मॉर्फोलॉजी या बायोकेमिस्ट्री पर बेस्ड थी, जबकि ये जो वर्गीकरण पद्धति है इन सबसे हट करके विशेष रूप से बहुत सारी इंफॉर्मेशंस को शामिल करते हुए ये वर्गीकरण पद्धति हमारे सामने आई है। यदि 1980 के दशक की हम बात करें तो फाइलोजेनेटिक जो मेथड्स हैं उनके अंदर काफ़ी सारे एनालिसिस किए गए हैं और उन एनालिसिस करने पर जो मौजूदा क्लासिफिकेशन सिस्टम हैं उनके अंदर कई प्रकार के प्रपोजल आए हैं कि उनके अंदर परिवर्तन होने चाहिए, और उस परिवर्तन के कारण से उन वर्गीकरण पद्धतियों की जो स्थिरता है या हम कहें स्टेबिलिटी कहें, वह स्थिरता नहीं रह पाई है। उनकी स्थिरता बुरी तरह चकनाचूर हो गई है, क्योंकि वो वर्गीकरण पद्धतियां अपने आप में इस वर्गीकरण पद्धति के सामने टिक नहीं पा रही हैं। और न सिर्फ ये वर्गीकरण पद्धतियां, इवन विश्व स्तर के अंदर, अंदर हम बात करें, इन वर्गीकरण पद्धतियों को काम में लेने वाले व्यक्ति या देश या उपयोगकर्ताओं, इवन हम कहें वर्ल्ड एनसाइक्लोपीडिया भी इस वर्गीकरण पद्धतियों से एक तरह से उनके सामने भी एक समस्या खड़ी हो गई कि हम कौन से वर्गीकरण पद्धति को अपनाएं जो अच्छी है या बुरी है, यानी कि कई प्रकार की समस्याएं आ गई हैं। और ये जो वर्गीकरण पद्धति आई है, ये वर्गीकरण पद्धति 1993 के अंदर एक इम्पेटस नामक वैज्ञानिक हुए हैं। उन्होंने उस समय करीबन 5000 फ्लावरिंग प्लांट्स की स्टडी की और उन फ्लावरिंग प्लांट्स के अंदर एक फोटोसिंथेटिक जीन स्टडी किया, प्रकाश संश्लेषण जीन स्टडी किया, और उस प्रकाश संश्लेषण जीन का नाम है आर बी सी ए एल। और इस R B C A L gene के आधार के साथ साथ इसके अंदर मॉलिक्यूलर स्टडी थी और उस मॉलिक्यूलर स्टडी के आधार पर इन्होंने 1993 के अंदर इन फ्लावरिंग प्लांट्स के अंदर इस जीन को स्टडी किया और उनकी मॉलिक्यूलर स्टडी की। और उस स्टडी से जो पूर्व की वर्गीकरण पद्धतियां थी उनके अंदर किसी प्रकार का तालमेल दिखाई नहीं देता है। पूर्व क्लासिफिकेशन सिस्टम को, वर्गीकरण पद्धति को हम देखते हैं तो उन्होंने अधिकतर ने फ्लावरिंग प्लांट्स को दो भागों में डिवाइड किया है, मोनोकोट्स एंड डाइकोट्स। लेकिन ये वर्गीकरण पद्धति अपने आप में अलग प्रकार की वर्गीकरण पद्धति है। इसमें कहीं भी ऐसा नहीं दिखाई देता है कि डाइकोट्स को एक अलग समूह के रूप में स्थापित किया जाए या अलग समूह के रूप में इसका समर्थन किया जाए। इस इन शोध अध्ययनों के अंदर बहुत बड़ी संख्या के अंदर वैज्ञानिकों के बीच में काफ़ी कोऑर्डिनेशन रहा है और उस कोऑर्डिनेशन की रिजल्टेंट ये चीज़ सामने आई है कि हमें इस वर्गीकरण पद्धति में कहीं भी डाइकोट्स या मोनोकोट्स को अलग-अलग न करके ये क्लासिफिकेशन सिस्टम हम प्रपोज नहीं कर सकते हैं। और इस वर्गीकरण पद्धति को तैयार करने के अंदर सिर्फ एक व्यक्ति का योगदान नहीं है, बहुत सारे व्यक्तियों का इस वर्गीकरण पद्धति को तैयार करने के अंदर योगदान लिया गया है और उसी के कारण से इस वर्गीकरण पद्धति का नाम भी एंजियोस्पर्म फाइलोजेनी समूह वर्गीकरण या apg संक्षिप्त में अपनाने का निर्णय लिया गया है। और इस वर्गीकरण पद्धति का सबसे पहला जो पब्लिकेशन, जैसे हमने पहले बताया है, 1998 में आया था और उस समय इस वर्गीकरण पद्धति ने मीडिया का काफी ध्यान आकर्षित किया था। इस वर्गीकरण पद्धति का मुख्य उद्देश्य यही था कि एंजियोस्पर्म क्लासिफिकेशन के लिए एक व्यापक रूप से स्वीकृत और अधिक स्थिर संदर्भ प्रदान करना था, यानी कि ऐसा क्लासिफिकेशन सिस्टम लोगों के सामने आए जो इस स्थिर हो या स्टेबल हो, ऐसा रेफरेंस लोगों के सामने आए। ये इसका मेन मोटिव उस समय था। ये वर्गीकरण पद्धतियां जो शुरू के अंदर 1998 के अंदर पहली वर्गीकरण पद्धति आई थी, उसके बाद में इसके अंदर तीन संशोधन हुए हैं और ये संशोधन जो हमने पहले डिस्कस किए हैं। 2003 के अंदर apg सेकेंड वर्गीकरण पद्धति आई, 2009 के अंदर apg थर्ड वर्गीकरण पद्धति आई और 2016 के अंदर apg फोर्थ वर्गीकरण पद्धति आई। हर एक जो वर्गीकरण पद्धति आई वह पहली वाली वर्गीकरण पद्धति को सुपरसीड करती हुई आई, यानी कि पहली वाली वर्गीकरण पद्धति के अंदर जो कमियां थी उनको दूर दूर करते हुए वह वर्गीकरण पद्धति सामने आई। यदि हम बात करें इन चारों वर्गीकरण पद्धतियों को, APG first, second, third, fourth, तो इन चारों वर्गीकरण पद्धतियों के अंदर करीबन थर्टीन, तेरह रिसर्चर्स या शोधकर्ताओं ने भाग लिया है और इनमें से तेरह शोधकर्ताओं में से ये तेरह शोधकर्ताओं में से तेरह शोधकर्ता लेखक के रूप में हैं, ऑथर्स के रूप में जाने जाते हैं और इसके साथ साथ में करीबन 43 कंट्रीब्यूटर्स हैं, योगदान करता हैं, जिन्होंने इस वर्गीकरण पद्धति को तैयार करने के अंदर अपना योगदान दिया है। हालांकि उनका नाम ऑथर्स की लिस्ट में नहीं है, ऑथर्स की लिस्ट में तेरह ये साइंटिस्ट हैं या शोधकर्ता हैं। उन तेरह साइंटिस्ट में से ये सारे के सारे हमने लिस्टिंग की है। उनमें से जो पहले लेखक हैं जिनका पीटर स्टीवेंस नाम है, ये पीटर स्टीवेंस नामक साइंटिस्ट हार्वर्ड यूनिवर्सिटी और university of Missouri Saint Louis and Missouri botanical garden से रिलेटेड हैं। इन्होंने चारों पेपर्स के अंदर APG first second third fourth चारों के अंदर एज एन ऑथर के रूप में कार्य किया है। इसके अलावा मार्क वाइवर्नी चेस जो रॉयल बॉटनिकल गार्डन क्यू से आते हैं, Carl Bremer Uppsala University and Stockholm University से आते हैं, Douglas E Soltys University of Florida से आते हैं। दूसरे और तीसरे चौथे नंबर वाले जो साइंटिस्ट हैं इन्होंने करीबन तीन वर्गीकरण पद्धतियों के अंदर काम में किया है। Pamela S Soltis Florida Museum of Natural History से आते हैं, Michael F Ray Royal Botanical Garden Kew से आते हैं, Birgitta Bremer Swedish Academy of Science से आती हैं, James L Revell University of Maryland and Cornell से आती हैं, James W Bing Plant Gateway and University of Aberdeen से आते हैं, Martin G M Christians Plant Gateway Royal Botanic Garden Kew से आते हैं। ग्यारहवें नंबर पर Walter S Judd University Florida से आते हैं। बारहवें नंबर पर David J Amber Memberly University of Oxford University of Leiden Naturalist Biodiversity Centre Macquarie University National Herbarium of New South Wales से आते हैं। और तेरहवें scientist Alexander N Shenikoy Finnish Museum of Natural History Komarov Botanical Institute से आते हैं। इस प्रकार से हमने एक से तेरह तक साइंटिस्ट का नाम आपके सामने रखा है, जिनमें से पहले साइंटिस्ट पीटर स्टीवंस ने चारों वर्गीकरण पद्धतियों के अंदर काम किया है, दूसरे तीसरे चौथे ने तीनों वर्गीकरण पद्धतियों में काम किया है, पांचवें छठे सातवें ने दो वर्गीकरण पद्धतियों के अंदर काम में किया है, दस ग्यारह बारह तेरह ने सिर्फ एक वर्गीकरण पद्धति के अंदर काम किया है। इसके अलावा तैंतालीस कंट्रीब्यूटर्स हैं, योगदान करता हैं, जिन्होंने किसी ने चारों वर्गीकरण पद्धतियों में कंट्रीब्यूशन दिया है, किसी ने तीन में दिया है, किसी ने दो में दिया है, किसी ने एक में दिया है। मैंने उसी क्रम के अंदर ये कुछ नाम लिखे हैं, जिनमें से कुछ ने चारों के अंदर, शुरू के अंदर चारों में योगदान दिया है, कुछ ने तीन में योगदान दिया है, कुछ ने दो में दिया है, कुछ ने एक ने दिया है। जैसे रिचार्ड जी ओल्मस्टेड ने चारों में कंट्रीब्यूशन दिया है, पीटर गोल्ड ब्लाट ने चारों में दिया है, अर्ने ए एंडरबर्ग ने चारों में दिया है, वाल्टर एस जड ने चारों में दिया है, Mary Calcio, Paula G Rudol, sorry Kenneth J Sistema, Barbara G Brinks, इन्होंने तीन में योगदान दिया है, Kathleen Akron, Daniel L Nickren, James E Rodman, विंसेंट श्वेलेन, इन्होंने भी तीन में योगदान दिया है। Kenneth Woodrock, Jenny Q Y Jiang, Sue Zemrezli, Michael J Murray, Mats Thulin, इन्होंने भी करीबन तीन में योगदान दिया है। इस प्रकार से करीबन मैंने सत्रह कंट्रीब्यूटर्स के नाम दिए हैं। इसके बाद में अठारह, उन्नीस, बीस एंड सो ऑन अराउंड ये टोटल 43 कंट्रीब्यूटर्स हैं, जिनका नाम यहाँ पर ज़्यादा लिखना उचित नहीं है। टोटल नंबर 43 हैं। इस प्रकार से इस वर्गीकरण पद्धति के अंदर तेरह ऑथर्स और 43 कंट्रीब्यूटर्स हैं चारों वर्गीकरण पद्धति के अंदर। इस apg सदस्यों की बात करें तो ये स्वतंत्र शोधकर्ता के रूप में या एंजियोस्पर्म टैक्सोनॉमी के क्षेत्र में अपने स्वयं के विचारों को रेगुलर प्रकाशित करना जारी रखते हैं और इसके कारण से ये वर्गीकरण पद्धति बदल जाती है। हालांकि इसके कारण से जो इस वर्गीकरण पद्धति को काम में लेते हैं उनको कई प्रकार की असुविधाएं होती हैं, कई प्रकार की दिक्कतें सामना करनी पड़ती हैं और उसके कारण से लोग हर वक्त उस वर्गीकरण पद्धति को अपडेट करने में लगे रहते हैं। इस वर्गीकरण पद्धति के कई प्रभाव भी देखने को मिलते हैं। यदि हम बात करें तो क्यू जो हर्बेरियम है, जो मुख्य हर्बेरिया के नाम से जाना जाता है, ये भी अपना जो क्लासिफिकेशन सिस्टम है, संग्रह का जो क्रम है, उसको इस वर्गीकरण पद्धति के अकॉर्डिंग बदल रहा है। इसी प्रकार से चयनित प्लांट फैमिलीज की प्रभावशाली वर्ल्ड चेकलिस्ट को apg थर्ड सिस्टम के अंदर अपडेट किया जा रहा है। ऐसे ही 2006 में संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा के अंदर प्लांट्स का एक फोटोग्राफिक सर्वेक्षण किया था जो apg सेकंड सिस्टम के अकॉर्डिंग आयोजित किया था। इसी प्रकार से <coughs> सॉरी यूके में ब्रिटिश द्वीप समूह स्टेज द्वारा मानक वनस्पतियों का 2010 संस्करण apg थर्ड प्रणाली पर आधारित है। इससे पहले वाले जो संस्करण थे वो क्रोनक्विस्ट प्रणाली पर आधारित थे। इस प्रकार से इस वर्गीकरण पद्धति के अकॉर्डिंग लोग अपने अपने जो वर्क है उसको उस हिसाब से बदलते जा रहे हैं। अब आते हैं हम इस वर्गीकरण पद्धति के principles या apg सिस्टम के क्या सिद्धांत हैं। उन सिद्धांतों की बात करें तो ये सिद्धांत 1998 के अंदर जो पहला पेपर आया था उसी पहले पेपर के अंदर ये सारे के सारे सिद्धांत निर्धारित हो गए थे और ये सिद्धांत बाद के जितने भी संशोधन आए हैं उनके अंदर भी किसी प्रकार के परिवर्तन नहीं आ पाए हैं, यानी कि सिद्धांत अपरिवर्तित रहे हैं। ये मुख्य मुख्य सिद्धांत कौन से हैं, इनको हम संक्षेप में ले रहे हैं। पहला सिद्धांत है कि इसके अंदर गणों और कुलों की लीनियन जो सिस्टम है उसको बरकरार रखा जाना चाहिए। ये इस सिस्टम का मूल ध्येय है। कुल पुष्पीय पादपों की व्यवस्था में सेंट्रल होते हैं या केंद्रीय होते हैं। कुलों का एक क्रमिक वर्गीकरण व्यापक उपयोगिता का संदर्भ या रेफरेंस टूल के रूप में प्रपोज किया गया है। गणों को टीचिंग या शिक्षण में और फैमिलीज या कुलीय संबंधों का अध्ययन करने में विशेष रूप से मूल्य माना जाता है। दूसरा इसका सिद्धांत है समूह मोनोफाइलेटिक होना चाहिए, कि इस क्लासिफिकेशन सिस्टम के अंदर जो भी ग्रुप होगा वह मोनोफाइलेटिक होना चाहिए, पॉलीफाइलेटिक नहीं होना चाहिए। यानी कि एक सामान्य पूर्वज के सभी वंशजों से मिलकर बनने वाला जो ग्रुप हो वह मोनोफाइलेटिक होगा। तीसरा सिद्धांत है कि इसका मुख्य कारण मौजूदा प्रणालियों को अस्वीकार कर दिया गया है क्योंकि वे फाइलोजेनेटिक नहीं थी। ये सिस्टम जो पहले वाले क्लासिफिकेशन सिस्टम है उनको एक्सेप्ट नहीं करता है, ये एकदम खारिज कर रहा है, इसका सिद्धांत है। अगला इसका सिद्धांत है कि इस के अंदर गणों और कुलों जैसे समूह की सीमाओं को परिभाषित करने के लिए एक व्यापक दृष्टिकोण, ब्रॉड दृष्टिकोण लिया जाता है। इस प्रकार गणों के बारे में कहा जाता है कि सीमित संख्या में बड़े गण अधिक उपयोगी होंगे, कि संख्या तो लिमिटेड हो और वे उनकी जो ब्रॉडरनेस है वह ज़्यादा हो, ऐसे हों तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। एकल जीनस से यानी कि मोनोटिपिक जीनस वाले या मोनोटिपिक फैमिलीज या एकल कुल वाले जो भी गण होंगे, ऑर्डर होंगे, उनको जहाँ तक हो सके वहाँ तक अवॉइड किया जाना चाहिए, उनसे बचा जाना चाहिए। ये इसका सिद्धांत है। यदि ये मोनोफोनिक रूप से ओवरराइडिंग की आवश्यकता का उल्लंघन किए बिना संभव है तो ऐसा करना जरूरी है। ऐसा नहीं कि एक जीनस के बेसिस पर या एक फैमिलीज के बेसिस पर हम कोई भी ऑर्डर बना दें या जीनस बना दें या फैमिलीज बना दें, ज़्यादा होना चाहिए। अगला इसका सिद्धांत है कि इसके अंदर गणों और कुलों के स्तर के ऊपर या समानांतर क्लेड शब्द अधिक उपयोग अधिक स्वतंत्र रूप से किया जाता है। यानी कि पहले वाले क्लासिफिकेशन सिस्टम के अंदर हम बात करें division, sub division, class, sub class, इस प्रकार के शब्द काम में लिए हैं। इसके बजाय इन्होंने ये कहा कि यहाँ पर क्लेड शब्द काम में लिया जाना चाहिए, गण या कुल के ऊपर जितने भी जो ग्रुप्स बनते हों उनके लिए। और ये एक फाइलोजेनेटिक ट्री में सभी क्लेड्स को नाम देने के लिए न तो संभव है, नहीं ये वांछनीय है, न तो पॉसिबल है, नहीं डिजायरेबल है। हालांकि सिस्टमेटिस्ट को संचार और चर्चा को सुविधाजनक बनाने के लिए कुछ विशेषकर गणों और कुलों के लिए नामों पर सहमत होने की आवश्यकता होती है। यानी कि इसके लिए ऐसा नहीं कि हम किसी के ऊपर थोपें, आपस में चर्चा करके इसके ऊपर ये निष्कर्ष निकालना चाहिए। इस प्रकार से आज हमने इस वीडियो के अंदर APG angiosperm phylogeny group क्या है, इसकी हिस्ट्री क्या है और इसके सिद्धांत क्या हैं, ये हमारा पहला वीडियो था। अगली वीडियो के अंदर हम APG first, APG second, APG third से रिलेटेड जारी करेंगे और थर्ड वीडियो के अंदर APG फोर्थ वर्गीकरण पद्धति को जारी करेंगे। धन्यवाद, आपने इसको ध्यान से सुना और ये आपको आगे और भी अच्छी अधिक जानकारी देगा। आप घर पर रहिए, स्वस्थ रहिए और वीडियो देखते रहिए, अध्ययन का आनंद लेते रहिए। धन्यवाद।